दोस्तों नमस्कार। पिछले दिनों बरसात और ओलावृष्टि से राजस्थान में गेहूं व सरसों को काफ़ी नुकसान हुआ। इसबगोल, जीरा व जौ की फसलों को भी नुकसान के समाचार हैं। राजस्थान के कृषि विभाग की रिपोर्ट आ गई है, उसके बारे में करते हैं हम चर्चा। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों नमस्कार, colonel Ajay, CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। आज 2 अप्रैल सन 2023। पिछले कुछ दिनों में ब-, ब-, बेमौसम बरसात व ओलावृष्टि से राजस्थान प्रदेश में 33 से 24, लगभग 33 जिलों में से 24 जिलों में फसलों के खराब होने का आ, समाचार मिले हैं। सबसे अधिक नुकसान गेहूं, सरसों, ईसबगोल, जीरा व जौ की फसलों में हुआ है। दोस्तों ये खराबी प्रमुख रूप से जोधपुर, नागौर, बूंदी, जयपुर, बीकानेर, अजमेर, चित्तौड़गढ़, दौसा, जालोर, हनुमानगढ़, भरतपुर, जैसलमेर, बाड़मेर, बांसवाड़ा, उदयपुर, कोटा, डूंगरपुर, धौलपुर, भीलवाड़ा, बारा, अलवर, गंगानगर और झुंझुनू जिले में नुकसान के समाचार हैं। दोस्तों अजय एस्ट्रो मनी गुरु देश का पहला चैनल है जो 42 कमोडिटीज 5 मार्केट पर लगातार अपडेट विश्लेषण देता है, देश दुनिया की खबर से आपको कराता है रूबरू। दोस्तों आपको ये चैनल पसंद आता है तो आप इसको लाइक अवश्य कीजिएगा और पहली बार आए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। दोस्तों कृषि राजस्थान कृषि विभाग की रिपोर्ट के अनुसार प्रदेश में रबी सीजन की 109 लाख हेक्टेयर में बुआई की गई थी। इसमें से लगभग 10 लाख हेक्टेयर में फसलों के खराब होने के समाचार मिल रहे हैं। ये ये रिपोर्ट कृषि विभाग ने दी है। दोस्तों सरसों की सबसे अधिक बुआई की गई थी और, और लगभग 38 लाख हेक्टेयर में की फसल, सरसों की फसल से लगभग 2 लाख हेक्टेयर की फसलों में खराबी हुई है। यहाँ जो 2 लाख हेक्टेयर है इसमें 80% तक की खराबी हुई है। इसी तरह से गेहूं और ईसबगोल की फसलों में भी 10 से 80% खराबी रिकॉर्ड की गई है। यदि हम पूरी डिटेल जानें कि कौन सी फसल में कितनी खराब हुई और कितनी बुआई हुई थी, उसका विश्लेषण भी इस प्रकार है। राजस्थान में गेहूं की फसल 29.65 लाख हेक्टेयर में हुई थी और जो फसल खराब हुई है वो 3.88 लाख हेक्टेयर में हुई है और खराबी का प्रतिशत 10 से 80% है। यानी 29.65 लाख हेक्टेयर में जो गेहूं की बुजाई हुई थी उसमें से 3.88 लाख हेक्टेयर में फसलें खराब हुई हैं और उसमें 3.88 लाख हेक्टेयर में 10 से 80% गेहूं की खबरें गेहूं की फसल खराब हुई है। इसमें कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं होना चाहिए क्योंकि टोटल फसल राजस्थान में 29.65 लाख हेक्टेयर गेहूं की हुई थी, उसमें खराबी की रिपोर्ट मात्र तीन, तीन दशमलव आठ आठ लाख हेक्टेयर में है और 3.88 लाख हेक्टेयर में से 10 से 80% की की फसल की खराबी है। जहाँ तक जौ का सवाल है, जौ की फसल राजस्थान में चार दशमलव जीरो आठ लाख हेक्टेयर में हुई थी, उसमें से जीरो दशमलव छः शून्य लाख हेक्टेयर में फसल के खराबी के समाचार हैं। उसमें से जीरो दशमलव छः शून्य लाख हेक्टेयर जो फसल खराब एक इलाके की खराब खराब हुई है, उसमें से 10 से 60 प्रतिशत तक की फसल खराब है। चने के अंदर बीस दशमलव पाँच सात लाख हेक्टेयर में राजस्थान में बिजाई हुई थी, उसमें एक दशमलव दो ना दो नौ लाख हेक्टेयर में चने की फसल की खराबी के समाचार हैं। उस और एक दशमलव दो ना दो नौ लाख हेक्टेयर में से 10 से 45 प्रतिशत की चने की फसल को खराबी के समाचार हैं। सरसों में सैंतीस दशमलव दशमलव नौ आठ यानी लगभग 38 लाख हेक्टेयर में सरसों की बिजाई राजस्थान में हुई थी। गौरतलब है कि राजस्थान देश का सबसे ज़्यादा सरसों उत्पादन करने वाला राष्ट्र राज्य माना जाता है और देश का लगभग 35 से 38 प्रतिशत सरसों अकेले राजस्थान में उपलब्ध होती है। और यही वजह है कि राजस्थान को सरसों प्रदेश घोषित करने का की मांग भी उठाई जाती है। और लगभग 38 लाख हेक्टेयर राजस्थान में जो सरसों की बिजाई हुई थी, उसमें से एक दशमलव पाँच चार लाख हेक्टेयर में सरसों की खराबी है और वो खराबी तीन प्रतिशत से अस्सी प्रतिशत है। तो इसमें यानी हमें कैलकुलेट अड़तीस लाख हेक्टेयर में नहीं करके एक दशमलव पाँच चार लाख हेक्टेयर में करना है और उसमें से भी तीन से अस्सी प्रतिशत की नुकसान है। जीरे की जहाँ तक फसल का सवाल है, राजस्थान में पाँच दशमलव सात नौ लाख यानी करीबन पौने छः लाख हेक्टेयर के अंदर जीरे की फसल की बिजाई हुई थी, उसमें से एक दशमलव जीरो दो यानी एक लाख हेक्टेयर के अंदर जीरे की फसल प्रभावित हुई है और ये एक लाख हेक्टेयर की जो फसल है उसमें से 10 से 60 प्रतिशत अलग अलग इलाकों में जीरे की फसल को नुकसान के समाचार हैं। अब आते हैं ईसबगोल, क्योंकि ईसबगोल भी राजस्थान की प्रमुख कृषि फसल मानी जाती है और पूरे देश का लगभग पचहत्तर प्रतिशत ईसबगोल राजस्थान में पैदा होता है। और और गौरतलब है कि ईसबगोल वो कृषि उपज है जो कि जिसका लगभग 70 से पचहत्तर प्रतिशत निर्यात होता है और बाकी जो है फार्मास्यूटिकल कंपनी और घरेलू उपयोग में आता है। यानी ईसबगोल में तीन दशमलव पाँच एक लाख हेक्टेयर की जो बिजाई थी उसमें जीरो दशमलव नौ शून्य यानी लगभग एक लाख हेक्टेयर के आसपास ईसबगोल की फसलों को प्रभावित है और इसमें से जीरो दशमलव नौ शून्य में से जो प्रभावित हुई है हेक्टेयर की ईसबगोल की फसल, उसमें 10 से 80 प्रतिशत तक की खराबी की समाचार है। तो दोस्तों ये बिल्कुल स्पष्ट खबर राजस्थान की कृषि उपज राजस्थान के कृषि विभाग ने दी है। राजस्थान सरकार ने भी मुआवजा और गिरदावरी करने की रिपोर्ट दी है। राजस्थान ने खराबी की जानकारी के लिए गिरदावरी के आदेश दे दिए हैं और गिरदावरी रिपोर्ट के आधार पर ही किसानों को मुआवजा देने का निर्णय होगा। दोस्तों ये खबर थी राजस्थान में। दोस्तों आप भी हमारे चैनल को पहली बार आए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। एक और महत्वपूर्ण बात, हमने बहुत छोटे और मझोले किसान एवं छोटे व्यापारियों के लिए साप्ताहिक न्यूज़लेटर सर्विस शुरू की है, जो कि सप्ताह हर सप्ताह आपको Telegram चैनल पर कृषि उपज, शेयर बाजार और एमसीएक्स के कमोडिटीज़ के ऊपर विश्लेषण प्रस्तुत किया जाएगा। उसकी सब्सक्रिप्शन बहुत मामूली रखा है, उसके लिए आप हमें संपर्क कर सकते हैं, नंबर स्क्रीन पे दिया गया है। आप साप्ताहिक या न्यूज़लेटर लिख के हमें व्हाट्सअप करें, हम, हम आवश्यक प्रक्रिया पूरी करेंगे। All the very best, good luck, happy trading.